Hey guys, I am Sakshi Goswami, welcome back to आपका अपना channel banking aspirant channel. Guys, आज का ये जो वीडियो है ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। जो बच्चे बिगनर्स हैं, ज़ीरो लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं, या अभी उन्होंने ऐसा उनके दिमाग में आया कि हम लोगों को गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करनी चाहिए, हम लोगों को बैंक में नौकरी चाहिए है, जिनको बिल्कुल भी नहीं पता है कि कहाँ से शुरू करें और कैसे एग्ज़ाम क्रैक करें, या वो बच्चे जो लोग समझ गए हैं सिलेबस क्या है, मॉक्स लगा रहे हैं, मार्क्स उतने इंक्रीज नहीं हो रहे हैं और प्री लेवल तक जा रहे हैं बट प्री क्लियर नहीं हो पा रहा है किसी भी कारण से। आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। इसमें मैं बताने वाली हूँ कि कैसे मैंने या कैसे हम जो लोग क्लियर कर लेते हैं एग्ज़ाम, उनकी strategy में और आप लोगों में अंतर जो आ जाता है वो हम उस पर इस पर आज बात करने वाले हैं। तो गाइज़, आप लोगों को मैं to do list देती हूँ अपने चैनल पर। डे वन से लेके आज हमारा डे फोर्टी फोर हो चुका है और फिफ्टी डेज़ की वो strategy मैंने स्टार्ट की थी वो वीडियो, उसको करने से बहुत ऐसे बच्चे हैं जो रेगुलर कर रहे हैं, उनको बहुत इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिला। क्योंकि वैसे ही to do list मैंने अपने लिए सेट की थी जब मैंने SBI clerk का प्रीलिम्स निकाला था। SBI clerk की बात कर रही हूँ क्योंकि SBI clerk का एग्जाम आपका देखने के लिए मिलने वाला है। आप में से बहुत सारे बच्चों ने फॉर्म फिल कर भी दिया है, लेकिन ये नहीं पता चल रहा है कि तैयारी कैसे करें। तो गाइस, क्या-क्या आता है, क्या पैटर्न होता है, ये सब मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर बना के आप लोगों के लिए दे रखा है वीडियोस। लाइक आप लोगों के लिए मैंने सब्जेक्ट वाइज strategy बताई है कि प्रीलिम्स में आपके तीन सब्जेक्ट आते हैं, इंग्लिश, क्वांट एंड रीजनिंग। तीनों सब्जेक्ट में क्या-क्या सिलेबस होता है, कितने कितने मार्क्स के आते हैं, कितना कितना क्वेश्चन, कौन कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क्स सिक्योर करता है, सब मैंने आप लोगों को बता रखा है। अगर आप लोग नए हैं, अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा, तो एक तो उन वीडियोस को देख लीजिए। उसके बाद आप लोग अभी जो बच्चे जैसे हाल फिलहाल में मेरी to do list देख रहे हैं, वो लोग बोल रहे हैं कि हाँ मैम बहुत अच्छी लग रही है, पर ये नहीं समझ में आ रहा है कि कैसे शुरू करें। मैंने सोचा कि एक एक जने को रिप्लाई करने से अच्छा है कि मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो बना दूं, जिससे मैं आपको समझाऊंगी तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी। गाइज, अभी मान लीजिए कि आपने देखा डे फोर्टी पर, ठीक है, लेकिन एक बात बताइए, डे फोर्टी से स्टार्ट करने का आपका फ़ायदा ही क्या होगा जब आप लोगों ने स्टार्टिंग से नहीं शुरू किया है? क्योंकि आप लोग आधा अधूरा करके तो एग्जाम नहीं निकाल सकते ना। इसलिए मैं बोलूँगी डे वन से स्टार्ट करो। लेकिन आप लोगों के दिमाग में ये भी क्वेश्चन आ रहा है कि अगर डे वन से स्टार्ट करते हैं मैम तो क्या हमारा सिलेबस कंप्लीट हो पाएगा एग्जाम तक? बट गाइज, आप लोग देख रहे हैं स्थिति क्या चल रही है पेंडेमिक के कारण, पेपर पोस्टपोन होने के चांसेस हैं नहीं हैं, ये सब चीज़ें आप दिमाग से निकालो। आखिर आप लोग जब भी तैयारी करोगे तो आप लोगों को बेसिक से तो पढ़ना ही है।
तो क्यों ना आप SBI clerk को ही टारगेट समझो और डे वन से स्टार्ट करो। अब डे वन से स्टार्ट करने का मतलब यह है कि बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो बिल्कुल अभी स्टार्ट कर रहे हैं तो उनका जीरो लेवल है, उन्हें थोड़ा टाइम लगेगा। सबका एफिशिएंसी लेवल मैं बोलूँगी थोड़ा अलग अलग होता है, तो आप लोग उस तरीके से करो, स्मार्ट प्ले करो और आप लोग भी डेफिनेटली ये जिस to do list से और बच्चों को हेल्प मिली है, जिनके मार्क्स जो मॉक में आते थे जब उन्होंने to do list start की थी तो उनके 25 से 30 के बीच में मार्क्स आते थे, बट अब वो मार्क्स 55 प्लस 50 प्लस देखने के लिए मिल रहे हैं गाइस, तो ये बहुत अच्छी बात है। इसलिए आप लोगों को बोलूँगी जो भी बच्चे अभी to do list देख रहे हैं, to do list इतनी हेल्पफुल रही है गाइज मेरे खुद के लिए, या वो बच्चे जो प्रिपेयर कर रहे हैं, आप लोग देख सकते हो उनका रिस्पॉन्स मेरे telegram channel पर। अगर आप लोग अभी तक नहीं जुड़े हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, आप लोग जुड़ जाइए और देखिए रिस्पॉन्स क्या है। गाइज आप लोगों के लिए मैंने फ्री क्लासेस भी स्टार्ट की हैं Unacademy पर। Unacademy जैसे प्लेटफॉर्म पर मैं आपको फ्री क्लासेस दे रही हूँ रीजनिंग की, और उसमें भी मैं दो लेवल लेके चल रही हूँ, प्री लेवल भी और मेंस लेवल भी, जिससे मेंस वाले बच्चों को भी लॉस ना हो प्री देख के, और प्री वाले जो जीरो लेवल के हैं उनके लिए भी बेनिफिशियल रहे वो वीडियोस। उसमें मैंने क्या स्टार्ट किया है कि जीरो लेवल मतलब बिल्कुल बेसिक से आप लोग मेरी क्लासेस वहां देख सकते हैं, फ्री है, कुछ नहीं करना है आपको। B A C one zero unlock code है, आप लोग अनलॉक कोड लगाइए और एक्सेस कर जाएंगे क्लास में। तो गाइज आप लोगों के लिए मैंने वो शुरू किया है। यही ये वीडियो आज आप लोगों के लिए इसीलिए मैंने बनाया था जिससे आप लोग अभी तक नहीं समझ पा रहे हैं कि कैसे करें, तो आप लोगों को हेल्प मिल जाए। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा इस तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video guys.